और जेलन्सकी को लेकर विवाद के बीच अब कादीरफ ने एक बड़ी साज़िश के तयारी कर ली है कादीरफ अब अपना चेहरा बदलना चाहता है और इसके लिए उसने एक बड़ा कदम उठाया है कादीरफ अगर इसमें काम्याब हो गया तो समझ लीजे पुतिन पूरी दुनिया में राज करेंगे कादीरफ को दुनिया खूखार कमांडर के तौर पर जानती है कहते हैं कादीरफ और उसकी फौट जहां जाती है कोहराम मचाती है मारियो पुल से लेकर डौनेस्क और लोहांस्क में कादीरफ ने ऐसी लड़ाई लड़ी है कि जेलन्सकी की फॉट जान बचा कर भागी है इसलिए कादिरफ बहुत खतरनाक माना जाता है कादिरफ को युद्ध के मैदान में गिद्ध कहा जाता है जो अपने दुश्मन को नोच नोच कर खा जाता है लेकिन अब कादिरफ अपनी इमेज बदलना चाहता है वो अब अपनी गिद्ध वाली इमेज शोड़ना चाहता है अगर ऐसा हुआ तो युद्ध लड़ने वाला कादिरफ क्या करेगा तो जवाब है की कादिरफ अब कबूतर बनना चाहता है क्योंकि कादिरफ अब अपनी इमेज एक शांती के दूद की बनाना चाहता है कोल मिलाकर कादिरफ अपनी इमेज शमकाना चाहता है इसमें कोई शक्त नहीं कि कादिरफ पूरी दुनिया में बदनाम है लेकिन अपनी इमेज चमकाने के लिए कादिरफ ने एक बड़ा फैसला किया उसने खुद को मानवाधिकार और शान्ती कायम करने वाला नायक साबित किया और खुद को एक मेडल से नवाजा है कादिरफ को जो मेडल मिला है उसका नाम है Merited Human Rights Advocate of Chechenya Medal चेचन्या में ये मेडल उसे दिया जाता है जो वहां के लोगों की सुरक्षा करता है चेचन्या के हक के लिए काम करता है लेकिन मारियोपोल को कबरिस्तान में बदल देने वाला और लोहांस में जेलंस्की की फौज को सिर्फ अपने खौफ से ख़देर देने वाला और पुतन के एक ओर्डर पर लाशने बिचाने का काम करने वाले कादिरफ के लिए ये मेडल क्या चीज है वो तो खुद चेचन्या का प्रमुख कहा जाता है कादिरफ की मर्जी के बीना चेचन्या में बत्ता तक नहीं हिलता ऐसे में अगर ये कहा जाए कि कादिरफ ने खुद को ही ये मेडल पहनाने का फैसला किया और उसी ने ये मेडल खुद को पहनाया है तो ये कादिरफ के साथ ज्यादती नहीं होगी ये कादिरफ की आदत रही है कि वो हर मोर्चे पर अपनी मौझूद की दर्ज करा के हीरो बनना चाहता है लेकिन दूसरा सच ये भी है कि अपने लड़ने के तौर तरीकों की वज़े से उसकी इमेज एक खुखार कमांडर की बनी है और उसकी इमेज ने पुतिन की इमेज को भी नुकसान पहुचाया इसलिए कहा जा रहा है कि हाल ही में जब कादिरफ पुतिन से मिला था तो पुतिन ने उसे बातों बातों में सलादे डाली कि वो अपनी इमेज ठीक करे पुतिन जानते हैं कि दुनिया में कादिरफ की इमेज ठीक नहीं है और इस वज़े से कादिरफ की सारी कुरूरता के लिए पुतिन को भी जिम्मेदार ठहराया जाता है इससे पुतिन की इमेज भी डाउन हो जाती है इस लिए युध में कादिरफ की इमज की वज़ा से पुतिन भी पश्चिमी देशों के टारगेट पर रहते हैं क्योंकि कादिरफ को दुनिया पुतिन का दाहीना हाथ भी मानती है पुतिन अपनी इसी इमेज से ना सिर्फ परिशान है बलकि इस बारे में कादिरफ को भी बता चुके है सवाल है कि इस सुवक्त पुतिन का चेचन कमांडर रमजान कादिरफ कहा है क्या वो किसी सीक्रेट मिशन पर तैनात कर दिया गया है वहीं वैगनर चीफ को लेकर रूस में सवाल उटने लगें और उसकी लोकेशन पर पुतिन 24 गंटे नजर रख रहे है कादिरफ ने हाल में पुतिन से एक मीटिंग की कादिरफ बिना किसी को बताए मोस्को गया और वहां पुतिन से एक खुफिया मीटिंग की इस दारां कादिरफ ने पुतिन को कुछ नेहीm इसम предлаг रख बखिटिन से वरोसी मंध कमांडर मना जाता है पुतिन कादिरफ की बातों पर आँख बंद करके यकीन करते हैं यही वज़े है कि कादिरफ के गुनाः पुतिन के गुनाः करार दिये जाते हैं दरसल पश्चिन की मीडिया हमेशा ऐसी खबने तलाशती है जिसमें कादिरफ की कुरूरता बहुत साफ साफ नजर आए जेचन लड़ाकों का मारियो पुल पर अटेक और वहाँ योकरेन के लोगों की हत्याओं से लेकर योकरेन के सैनिकों के दर्दनाख अंत से भरी कई ऐसी रिपोर्ट है जिसे लेकर कादिरफ ने बोलंड से लेकर अमेरिका तक अपने कई दुश्मन बना लिये हैं वो एक बहुत ही क्रूर कमांडर माना जाता है बश्चिमी देश इसे लेकर पुतिन को घेरने का कोई मौका नहीं चूकते कि दोजार साथ से चेचन्या की सत्ता समाल रहे कादिरफ का नाम मानवाधिकार हनन पॉर्चर अपनन और राजनितिक विरोधियों के मौडर को लेकर हमेशा बोलंदी पर रहा है लेकिन दूसरा सच ये भी है कि चेचन्या में उसे तीस राश्टिय सम्मान से भी नवाजा जा चुका है रमजान कादिरफ को मेडल पहनने का शौक सोव्यत दौर के लीडर लियोनेट ब्रेजनेव को देख कर चड़ा जिनके सीने पर मेडल ही मेडल होते थे आपको ये जान कर हरानी नहीं होगी कि जिस मानवाधिकार मेडल से कादिरफ ने खुद को नवासा है इससे पहले उसकी माँ और उसके पिता को भी ये मेडल मरोडो परांग दिया जा चुका है इसलिए ये तमगा कादिरफ को क्यों नहीं मिले ऐसा कैसे हो सकता है लेहाजा कादिरफ ने खुद को एक अमन पसंद इंसान बनाने की कोशिश शुरू कर दी है उसका इरादा दुनिया में अपनी अलग पैचान बनाने की है वो योक्रेन योद से अपनी धमक और खौफ पूरी दुनिया में फैला चुका है लेकिन अब वो गिद्ध की जगया कबूतर बनना चाहता है लेकिन कादिर आफ उन खून के धब्मों को अपनी वर्दी से कैसे मिटा पाएगा जो उसकी फौज के कारनामों की वज़े से बुतिन तक महुंच चुके है